हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो है euglena की nutrition, locomotion, osmoregulation and excretion पर। मैं ऑलरेडी एक वीडियो कर चुकी हूँ इसकी मॉर्फोलॉजी पर, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये है euglena का ओवरऑल स्ट्रक्चर। मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने मॉर्फोलॉजी इसकी पहले पढ़ी हुई है। तो चलिए वीडियो के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसका nutrition. अब ये ऑलरेडी सबको पता है कि euglena के पास क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है। क्लोरोप्लास्ट को यूज करके euglena अपना खुद का खाना सिंथेसाइज कर सकता है in the presence of sunlight, और ऐसे nutrition को कहा जाता है ऑटोट्रॉफिक nutrition. तो euglena एक फोटो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है क्योंकि इसके पास क्लोरोप्लास्ट है और क्लोरोप्लास्ट को यूज करके सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, इन सब चीज़ों को यूज करके ये अपना खुद का ऑर्गेनिक फूड सिंथेसाइज कर सकता है। इसका रिजर्व फूड मटेरियल होता है पैरामाइलम, जो कि एक स्टार्च लाइक सब्सटेंस है। ये एक पॉलीसैकेराइड है जो आयोडीन के साथ कोई कलर नहीं देता। तो ये तो चीज़ हो गई जब euglena को सनलाइट में आपने रखा हुआ है, तब ये ऑटोट्रॉफिक nutrition शो करेगा। पर क्या होगा अगर आप euglena को सनलाइट से उठाकर एक ऐसे डार्क एरिया में रख दे जहां पर इसको कोई भी लाइट का सोर्स ना मिले। जब आप ऐसा करते हैं तो इसमें होता है शो सैप्रोफिटिक nutrition. अब आपको पता है सैप्रोफिटिक कह लीजिए या सैप्रोजोइक कह लीजिए, ये हेटेरोट्रॉफिक nutrition का एक टाइप होता है। इसमें ऑर्गेनिज्म डेड और डीकेइंग ऑर्गेनिक मैटर को अब्जॉर्ब करता है और उससे अपना nutrition ऑब्टेन करता है। तो जब आप euglena को प्रोलॉन्ग्ड डार्कनेस वाले एरिया में रख देते हैं, यानी कि काफी लंबे टाइम तक इसको आपने एक डार्क जोन में रख दिया है, अब इसके पास सनलाइट का कोई सोर्स नहीं है, तब ये euglena अपना क्लोरोप्लास्ट लूज कर देता है। क्लोरोप्लास्ट चला जाएगा तो इसका ग्रीन कलर भी चला जाएगा, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है उसको ग्रीन पिगमेंट कहते हैं और उसी की वजह से euglena का कलर ग्रीन होता है। और अगर आप euglena को एक डार्क एरिया में रख देंगे तो ये अपना क्लोरोप्लास्ट लूज कर देगा और इससे इसका ग्रीन कलर भी चला जाएगा। और ऐसे euglena को कहते हैं इटिल्यूएटेड। ये पेल वाइटिश टाइप का कलर हो जाता है इसका। तो इसको जब ये अपना कलर लूज कर रहा है, ग्रीन कलर लूज कर रहा है, ऐसे euglena को कहते हैं इटिल्यूएटेड हो गया है अभी। और अब ये क्या करेगा, ये इसके जो अराउंड पानी है, क्योंकि euglena एक फ्रेश वाटर फ्लैजिलेट है ना, तो फ्रेश वाटर में पाया जाता है, तो फ्रेश वाटर में है तो इसके अराउंड जो पानी है उस पानी में जितना भी डीकेइंग ऑर्गेनिक मैटर है उस सबको ये अब्जॉर्ब करेगा अपने जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू और उससे ये अपना nutrition ऑब्टेन करेगा। तो इस टाइप की nutrition को कहते हैं सैप्रोफिटिक nutrition. अब यहाँ पे ये बात देखने की है कि किस तरीके से euglena का जो nutrition है वो एक डुअल मोड ऑफ nutrition है। डिपेंड कर रहा है कि उसको कैसी सिचुएशन दे रखी है, डिपेंड कर रहा है उसकी कंडीशंस पे। अगर उसको लाइट मिल रही है, सनलाइट मिल रही है, तो वो ऑटोट्रॉफिक nutrition शो करेगा। पर अगर उसको आपने एक डार्क एरिया में रख दिया है, डार्क जोन में रख दिया है, काफ़ी लंबे टाइम से उसको लाइट नहीं मिली है, तो थोड़ी देर तक तो वो अपना रिजर्व फूड मटेरियल से काम चलाएगा, पर एक टाइम तो ऐसा आएगा ना जब उसका जो ये रिजर्व फूड मटेरियल का स्टोर है ये भी खत्म होने लगेगा। तो ऐसे कंडीशन में फिर इसको अपने nutrition के लिए किस पे डिपेंड होना पड़ता है, सैप्रोफिटिक टाइप के nutrition पे। ये डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर को अब्जॉर्ब करके अपने, अपने आप को सस्टेन करता है, अपने आप को जिंदा रखता है।
तो इस डुअल मोड ऑफ nutrition को कहते हैं मिक्सोट्रॉफिक nutrition, यानी कि दोनों का मिक्स है, ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक nutrition का मिक्स है। डिपेंड कर रहा है कि आपने euglena को कैसी कंडीशन दे रखी है। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे इसके Locomotion के बारे में। Locomotion भी बहुत आसान है, आपको ऑलरेडी पता है कि euglena में एक विप लाइक फ्लैजिलम है जिसकी वजह से वो यू जो मूवमेंट शो करता है वो होती है फ्लैजिलर मूवमेंट। पर जब हमने इसकी मॉर्फोलॉजी डिस्कस करी थी तब हमने ये कहा था कि इसके अराउंड जो आपको एक थिन फ्लेक्सिबल रिजिड मेम्ब्रेन मिलती है जिसको कहते हैं पेलिकल, वो काफ़ी फ्लेक्सिबल होती है। फ्लेक्सिबल होने के कारण वो euglena को मूवमेंट अलाउ करती है और वो जो specific type of movement pellicle की फ्लेक्सिबिलिटी के कारण euglena में पॉसिबल हो पाती है उसको कहते हैं यूग्लिनॉइड मूवमेंट, उसको कहते हैं यूग्लिनॉइड मूवमेंट। तो ये दोनों टाइप की मूवमेंट्स आपको euglena में मिलती हैं। आइए एक एक करके दोनों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसके फ्लैजिलर मूवमेंट को डिस्कस करेंगे जो इसके फ्लैजिलम की वजह से है। euglena फ्रेश वाटर में फ्रीली स्विम कर पाता है because of its whip like flagellum. तो अब आप इस डायग्राम को देखिए, ये जो euglena है ये इसकी बॉडी है, ये इसका एंटीरियर एंड है, ये वाला हिस्सा एंटीरियर है और ये वाला हिस्सा इसका पोस्टीरियर है। एंटीरियर हिस्से पे ये आपको विप लाइक फ्लैजिलम दिख रहा है और आप इसकी अगर पोजीशन देखें तो euglena स्विम करते वक्त ये जो euglena का फ्लैजिलम है ये पीछे की साइड मोड़ा रहता है और जिस साइड पे इसका स्टिग्मा है, ये ब्लैक कलर की बॉडी, वैसे तो स्टिग्मा रेड कलर का होता है because of the carotenoid pigment, पर यहाँ पे इन्होंने स्टिग्मा ब्लैक कलर का दिखा रखा है। तो इस स्टिग्मा की जिस साइड पे स्टिग्मा प्रेजेंट है euglena पे, उस साइड पे इसका जो euglena है वो पीछे की तरफ ऐसे मुड़ा हुआ होगा। तो यही हमारा पहला पॉइंट है कि during swimming flagellum is directed obliquely backward towards the side bearing stigma. जिस साइड पे आपका स्टिग्मा प्रेजेंट है उसी साइड की तरफ जो euglena का फ्लैजिलम है वो पीछे की तरफ ऐसे मुड़ा हुआ होगा। Euglena's flagellum undergoes spiral undulations. अब ये स्पाइरल अंडुलेशन टर्म क्या है, इसका क्या मतलब है? आपको पता है कि जो इसे सड़क होती है ना पहाड़ों में, वो कैसे जाती है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ऐसे ही मूवमेंट को अंडुलेशन कहते हैं। तो जैसे कि एक विप, विप को हंटर भी कहते हैं, तो मूवीज़ में देखा होगा आपने जो हंटर यूज़ करते थे लोगों को पीटने के लिए पुराने टाइम पे, तो उस हंटर को जब मारते हैं तो उसमें कैसी मूवमेंट होती है, उसकी भी तो कुछ इसी तरीके से मूवमेंट जाती है। जैसे ये मैंने एक हंटर की पिक लगा रखी है यहाँ पे, तो जब आप मारेंगे तो ऐसे हंटर ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता है, तो उसी मूवमेंट को आप अंडुलेशन कहते हो। तभी इसके फ्लैजिलम को विप लाइक फ्लैजिलम कहते हैं, ठीक है। तो जो ये फ्लैजिलम है इसको विप लाइक फ्लैजिलम कहने के पीछे का यही कारण है क्योंकि जो उसकी मूवमेंट होती है फ्लैजिलम की वो विप की तरह होती है, उसमें अंडुलेशंस होती हैं ऊपर नीचे ऊपर नीचे। अब ये जो अंडुलेशंस हैं ये कहाँ पे ओरिजिनेट होती हैं, ये ओरिजिनेट होती हैं इसके बेस पर।
जैसे ये फ्लैजिलम है, ये इसका बेस हो गया। ऑब्वियसली बात है, बेस होगा बॉडी के करीब वाला हिस्सा और जो उसका टिप होगा फ्लैजिलम का वो होगा बिल्कुल ये वाला एज वाला हिस्सा। ये इसका आपका टिप वाला हिस्सा आपका ये टिप हो गया और ये हो गया आपका बेस। बेस पर ये अंडुलेशन शुरू होंगी और ये ट्रांसमिट हो जाएंगी, ये पास ऑन हो जाएंगी from the base to the tip. और इससे क्या होगा, the flagellum will beat, the flagellum will show lashing movement. तभी कहते हैं ना, जो विप होता है उसको हम बीट करने के लिए यूज करते हैं, लोगों को पीटने के लिए, तो उसकी जो मूवमेंट होती है उसको बीटिंग या फिर लैशिंग मूवमेंट कह दिया जाता है। और वही आपको यहाँ पे भी मिलेगी, ये up down up down movement जो है यही आपकी बीटिंग या फिर लैशिंग मूवमेंट है। अब इससे क्या होता है कि जब आपका पानी, जैसे आपने बोला कि ये जो euglena का फ्लैजिलम है ये पीछे की साइड डायरेक्टेड है और इसमें ये पीछे की साइड में ये वेव सी, ये मूवमेंट ऐसी ओरिजिनेट हो रही है, उससे ओवरऑल इफेक्ट होता है कि वाटर इज पुश्ड बैकवर्ड। अगर आप किसी बोट में बैठे हो, आपने बोट देखी तो होगी, तो बोट को आगे चलाने के लिए चप्पू जो होता है वो पीछे की साइड चलता है। जब आप चप्पू को पीछे की साइड चलाओगे तो पानी पीछे की तरफ धकेला होता है और जब पानी पीछे की तरफ पुश होगा तो हमारी जो बोट है उसको आगे की तरफ धक्का लग जाएगा और बोट आगे मूव हो जाएगी। यही सेम प्रिंसिपल पे इसका ये, अ, फ्लैजिलम मूवमेंट भी है। इसमें जब फ्लैजिलम बीट करता है तो जो पानी है उसको, पानी को पीछे की साइड वो ड्राइव करता है, जिसकी वजह से जो सेल बॉडी है उसको आगे की तरफ एक धक्का लग जाता है और जो euglena का सेल बॉडी है बेसिकली वो आगे की साइड मूव हो जाता है। अब इसके साथ साथ जब euglena आगे बढ़ता है तो अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखो, इन्होंने एरो दिखा रखा है to show the direction of movement. वैसे तो euglena आगे चल रहा है नो डाउट, पर आपको दिख रहा है ये euglena बिल्कुल स्ट्रेट पाथ में नहीं है, ऐसा नहीं है कि भाई सीध में चला जा रहा हो, ऐसा तो नहीं है। तो जो euglena है आगे बढ़ने के साथ साथ थोड़ी सी इसकी लोकेशन साइडवर्ड शिफ्ट हो जाती है। तो with each beating the euglena moves forward and a bit sideward, जो कि आपको इस डायरेक्ट इस, अ, फिगर से पता लग भी रहा है कि कैसे ये आगे बढ़ के थोड़ा सा साइड में शिफ्ट हुआ जा रहा है। तो इससे क्या होगा कि जब अगर मान लो euglena का ये फ्लैजिलम लगातार बार बार बीट किया जा रहा है तो उससे ऐसा लगेगा कि जो euglena है वो सर्कल्स में मूव कर रहा है। अब आपको मैं एक एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दूं, ऑन एन एवरेज ये ऑब्जर्व किया गया है कि euglena का जो फ्लैजिलम है वो एक सेकेंड में बारह बार यानी कि ट्वेल्व टाइम्स बीट करता है। अब इस बीटिंग मूवमेंट के पीछे किसका हाथ है? जो आपके नाइन पेरिफेरल फाइबर्स हैं उनकी कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ही ये euglena का फ्लैजेलर मूवमेंट पॉसिबल हो पाता है। तो ये टीएस है और इसको कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए लगता है ATP. ATP is adenosine triphosphate which is the energy currency of cell. आगे बढ़ते हैं इसके यूग्लेनॉइड मूवमेंट के बारे में। तो यूग्लेनॉइड मूवमेंट पढ़ने से पहले आपको ऑलरेडी पता ही है बात कि जो पेलिकल है वो पेलिकुलर स्ट्रिप से बना है, जिन्हें कहते हैं मायोनीम्स। और ये जो स्ट्रिप्स हैं ये बहुत फ्लेक्सिबल है, इनके एक एज पे आपको ग्रूव मिलेगा, एक एज पे आपको मिलेगा रिज, और इन ग्रूव्स और रिजेस की वजह से ये एक स्ट्रिप दूसरे स्ट्रिप में फिट हो जाती है।
आर्टिकुलेट कर जाती है। और उससे ओवरऑल जो ये इफेक्ट होता है कि जो पेलिकल है ये काफ़ी फ्लेक्सिबल नेचर का रहता है, क्योंकि एक स्ट्रिप दूसरी स्ट्रिप के ऊपर स्लाइड कर सकती है। पेलिकल की वजह से, इस फ्लेक्सिबल पेलिकल की वजह से euglena को मिलती है एक स्पेशल टाइप की मूवमेंट जिसे कहते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, और क्योंकि वो euglena का स्पेशल फीचर है इसलिए इसे यूग्लिनॉइड मूवमेंट कह दिया जाता है। अब पेरिस्टाल्टिक एक्टिविटी या पेरिस्टालसिस जो मूवमेंट है ये तो आपको अपने गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में भी मिलती है, और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में इसका क्या काम होता है, खाने को आगे पुश करना, खाने को आगे प्रोपेल करना। और यहाँ पे euglena में इसका काम होता है euglena की बॉडी को मूव करना। euglena की cell body will become shorter and wider first at the anterior end. Anterior end यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे एंटीरियर एंड जो आगे वाला हिस्सा है यहाँ पे इसकी जो बॉडी होगी वो छोटी और वाइडर हो जाएगी। उसके बाद जो ये पेरिस्टाल्टिक वेव है वो उसके मिडल एरिया को पास ऑन कर दी जाएगी। जो उसका मिडल एरिया है वहाँ पे ये वेव पहुँचेगी, तो मिडल एरिया छोटा और वाइड हो जाएगा। फिर वो फाइनली वेव उसके पोस्टीरियर एंड पे पहुंचेगी, तो वो जो पोस्टीरियर भाग है जैसे इस वाले डायग्राम में दिख रहा है, पोस्टीरियर हिस्सा जो है वो शॉर्टर और वाइडर होगा, और इस तरीके से euglena आगे की तरफ मूव करेगा। इसको समझने के लिए जैसे ये मेरा एंटीरियर हिस्सा है तो ये पहले एंटीरियर हिस्सा शॉर्टर वाइड हुआ, उसके बाद फिर ये जो वेव है ये आपके मिडल में पास हो गई, तो ये मिडल में आ गई वेव। उसके बाद फिर ये जो वेव है ये आपकी पोस्टीरियर हिस्से में पास हो गई। मेरा बताने का यही मतलब है कि ये पेरिस्टालसिस की एक वेव सी पास होती है बॉडी में, जो कि एंटीरियर एंड से होती हुई मिडल एंड से होती हुई फिर फाइनली पोस्टीरियर एंड तक पहुंचती है, और इस मूवमेंट की वजह से euglena आगे बढ़ पाता है। अब हमने बोला कि पेलिकल क्योंकि फ्लेक्सिबल है उसकी वजह से ये यूग्लिनॉइड मूवमेंट पॉसिबल हो पाती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जब आप देखिए, जब ये जो वेव सी चल रही है, ये एंटीरियर एंड से होती हुई फिर पोस्टीरियर एंड की तरफ जो चल रही है, इसका मतलब क्या है, अगर euglena की जो बॉडी के अराउंड बहुत थिक सी और बहुत ज़्यादा रिजिड मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती, बहुत ज़्यादा जो जिसमें मूवमेंट अलाउ ही नहीं है वैसी मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती, तो क्या ये मूवमेंट पॉसिबल हो पाती? ऑब्वियसली बात है नहीं हो पाती। तो क्योंकि जो पेलिकल है उसकी एडजेसेंट स्ट्रिप्स एक दूसरे के अगेंस्ट मूव कर सकती हैं, एक दूसरे के ऊपर स्लाइड कर सकती हैं, इसके कारण ही ये मूवमेंट पॉसिबल हो पाती है। और इन स्ट्रिप्स की एक दूसरे के ऊपर जो ये स्लाइडिंग है इसको ल्यूब्रिकेट करने के लिए, इसको मॉइस्चर करने के लिए ताकि फ्रिक्शन ना हो, उसका काम कौन है? म्यूसिन करता है, जो कि म्यूसिफेरस बॉडी सिक्रीट करती हैं। अगेन यही आपको मॉर्फोलॉजी वाली वीडियो से पॉइंट हमने पढ़ा था कि एक्टोप्लाज्म में आपको म्यूसिफेरस बॉडीज मिलती है जिसका काम है म्यूसिन सिक्रीट करना, और ये म्यूसिन इन्हीं स्ट्रिप्स की एक दूसरे के ऊपर स्लाइडिंग की मूवमेंट को ल्यूब्रिकेट करता है। तो euglena में दो टाइप की मूवमेंट हो गई, फ्लैजिलर मूवमेंट जो कि उसके फ्लैजिलम की बीटिंग या लैशिंग मूवमेंट की वजह से है, और दूसरी मूवमेंट हो गई उसकी यूग्लिनॉइड मूवमेंट जिसको मेटाबॉली भी कहते हैं, जो बेसिकली है कि एक पेरिस्टाल्टिक वेव पास ऑन होती है बॉडी के ऊपर, और ये इसके पेलिकल की फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से इसमें प्रेजेंट होती है। अब हम आज की वीडियो का लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे और वो है इसमें osmoregulation और Excretion. तो अब आपको पता है euglena का जो आउटर पेलिकल है वो परमिएबल रहता है टू वाटर, यानी कि वो वाटर को आराम से अंदर बाहर आने देता है। इसकी वजह से क्या होता है कि जो euglena है वो एंडोस्मोसिस के थ्रू अपने अंदर पानी ले लेता है। अब एक बार euglena के अंदर काफ़ी ज़्यादा पानी आ गया तो जो एक्सेस फ्लूइड है, एक्सेस फ्लूइड जो आपका साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है, इससे रिड होने के लिए euglena अपना कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस यूज करेगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी रहता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो पानी के लेवल्स हैं वो मेंटेन रहें, ज़्यादा और कम दोनों ही हार्मफुल है, तो इसलिए इसको मेंटेन करने के लिए इसका कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस काम करता है। तो कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस osmoregulation का फंक्शन परफॉर्म करता है, यानी कि पानी के लेवल्स को मेंटेन करने का फंक्शन, osmoregulation का फंक्शन कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस का ही रहता है। अब कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस के कंपोनेंट्स तो आप सबको पता ही होंगे, एक लार्ज कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, उसके अराउंड आपको स्मॉलर एक्सेसरी वैक्यूल्स मिलते हैं। तो यहाँ पे इस फिगर में आपको ये दिख रहा है कि किस तरीके से इन्होंने ये पूरा जो एरिया है ये इन्होंने एक्सक्रीटरी साइटोप्लाज्म का एरिया दिखा रखा है। अब इन्होंने एक्सक्रीटरी साइटोप्लाज्म क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ऑब्वियसली बात है जो थोड़ा बहुत पानी के साथ थोड़ा बहुत मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट भी अपार्ट फ्रॉम फ्लूइड साइटोप्लाज्म से ये कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस इकट्ठा करता है। तो अब होता क्या है कि जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म से जो भी एक्सेस फ्लूइड है वो जाता है एक्सेसरी वैक्यूल्स में। जो अब ये एक्सेसरी वैक्यूल्स कहा जाता है कि अपना सारा कंटेंट अल्टीमेटली एक बड़े से कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल को पास ऑन कर देते हैं। ये भी कहा जाता है कि हो सकता है कि जो एक्सेसरी वैक्यूल्स हैं ये सारे ही फ्यूज करके खुद, मतलब छोटे-छोटे एक्सेसरी वैक्यूल्स फ्यूज करके बड़ा सा कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल बना रहे हो, पर अल्टीमेटली जो पानी है, एक्सेस वाटर है, वो कहाँ आ रहा है, वो आपके कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में आ रहा है। अब आप यहाँ पे देखिए ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये लार्ज कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल बन गया है, ठीक है। और ये इस फिगर में अगर आप बी वाला फिगर देखें, बी वाले फिगर में इन्होंने दिखा रखे हैं ये एक्सेसरी वैक्यूल्स, ये एक्सेसरी वैक्यूल सारे फ्यूज हो गए, उससे इन्होंने ये लार्ज कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल बनाया। अब ये लार्ज कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल ऐसे रिजर्वायर के साथ ही, आपको पता है ना फ्लास्क शेप कैविटी, इसको ही रिजर्वायर कहते हैं, ये रिजर्वायर के साथ ऐसे एडजेसेंट प्लेस है। अब जो इसकी ये वाली वॉल होती है रिजर्वायर के साथ अटैच्ड वॉल, इसको कहते हैं पोस्टीरियोलेटरल वॉल, ये काफ़ी अनस्टेबल होती है और काफ़ी अनस्टेबल होने के कारण ये आराम से फट जाती है और अपना जितना भी कंटेंट है सारा का सारा कंटेंट ये रिजर्वायर में रिलीज कर देती है। तो क्या फिर से रिपीट कर रही हूँ कि ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है इसकी जो ये पोस्टीरियोलेटरल वॉल है जो कि रिजर्वायर के साथ अटैच्ड है, वो वॉल बहुत ही अनस्टेबल होती है, इसके कारण वो बर्स्ट हो जाती है। उससे जो भी कंटेंट कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का है वो सारा का सारा रिलीज हो जाता है या डंप हो जाता है किसमें, रिजर्वायर में।
फिर रिजर्वॉयर से होता हुआ फिर वो साइटोफेरिंग्स, ये जो हिस्सा है आपका ये साइटोफेरिंग्स, फिर साइटोफेरिंग्स से होता हुआ फाइनली जो ओपनिंग है साइटोस्टोम, साइटोस्टोम से फिर ये बाहर फेंक दिया जाता है। तो जितना भी आपका एक्सेस फ्लूइड है और उसके अंदर थोड़ा बहुत जो मेटाबॉलिक वेस्ट था वो सारा का सारा आपका बाहर फेंक दिया जाता है इस पूरे पाथवे के थ्रू। कि जो आपका एक्सेस वाटर है वो साइटोप्लाज्म ने किसको दिया, एक्सेसरी वैक्यूल को। एक्सेसरी वैक्यूल फ्यूज करके बना दिए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल ने अपना सारा कंटेंट एम्प्टी कर दिया किसमें, रिजर्वॉयर में। तो रिजर्वॉयर के फिर वहां से वो बाहर फेंक दिया गया towards the outside in the water. ये तो हो गया euglena का osmoregulation. अभी हमने बोला कि इसका थोड़ा बहुत मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो पानी के साथ बाहर फेंक दिया जाता है। तो osmoregulation और Excretion एक साथ काइंड ऑफ लिंक्ड प्रोसेसेस हैं। थोड़ा बहुत कॉन्ट्रैक्टाइल अपैरेटस osmoregulation के साथ Excretion में भी मदद कर रहा है। पर जो euglena का चीफ नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट है वो है आपका अमोनिया, और अमोनिया सिंपली डिफ्यूज आउट कर जाता है through the general body surface. तो इसका जो जनरल बॉडी सरफेस है उससे फिर ये सिंपली बाहर की तरफ ये डिफ्यूज कर जाएगा, और जो एडजेसेंट पानी प्रेजेंट है euglena के अराउंड जो भी पानी प्रेजेंट है उसमें डिफ्यूज आउट होकर euglena अपने अमोनिया से रिड हो जाएगा। तो ये थी वीडियो euglena की nutrition, locomotion, osmoregulation और Excretion पे। euglena पे और वीडियोस देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक कर लीजिए, वहाँ पे मैंने euglena की पूरी playlist लिंक करी हुई है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Take care and stay safe.